कॉलेज में पहनने की आउटफिट्स बताऊंगा आज, वो भी कूल वाली, बिना इन्फ्लुएंसर बने, वो भी दस से ज्यादा अलग अलग स्टाइल्स की लिंक्स के साथ। सबसे पहली outfit उन लोगों के लिए जो एकदम बेसिक रखना चाहते हैं। इसमें हम पहनेंगे एक plain slim fit T shirt. अब पहनने को आप ये बेसिक ब्लैक ग्रे कलर्स में भी पहन सकते हो, लेकिन आप ग्रीन, नेवी इन टाइप की कलर्स पे भी जा सकते हो। बस आपको मेक श्योर करना है कि इसकी फिट बहुत ज्यादा प्यारी होनी चाहिए आपकी बॉडी पे। एंड क्योंकि कोई फॉरेन ब्रांड्स इंडियन बॉडीज पे अच्छी फिट नहीं दे पाते, इसलिए मैं कहूंगा इंडियन ब्रांड से ही खरीदना। इसके साथ एकदम बेसिक रखने के लिए हम अपनी स्ट्रेट कार्गोस पहनेंगे ब्लैक कलर में। अब वाइड इसलिए नहीं पहनी और मल्टीपल पॉकेट्स वाली इसलिए नहीं पहनी क्योंकि ये outfit हमें एकदम बेसिक रखनी है। मतलब ऐसी outfit जो सुबह उठ के ज्यादा सोचना ना पड़े और कंफर्म्ड अच्छे ही लगोगे आप। और सबसे सेफ तरीके से लुक कंप्लीट करने के लिए नीचे स्नीकर्स हमने पहने हैं व्हाइट कलर के, और लुक को कंप्लीट किया है एक बेसिक कैप से और वेफेरर सनग्लासेस से, क्योंकि धूप बहुत है भाई। नेक्स्ट outfit है थोड़ी सी सेमी कैजुअल वाली। इसमें भी हम ऊपर स्लिम फिट ही पहनेंगे, लेकिन इस बार हम पहनेंगे एक पोलो। अगर आप इसमें एक बेसिक वाली पोलो पहनते तो वो इतनी अच्छी नहीं लगती, आपको थोड़े से अलग निट्स वाली पोलो पहननी चाहिए जिससे कि थोड़ी सी और फैशनेबल लगे। जैसे कि आप देख सकते हो इस वाली पे वेव पैटर्न के निट्स हैं, और क्योंकि ये प्लेन व्हाइट है तो देखो छोटी छोटी डिटेल्स काफी मैटर कर जाएंगी इसके फैब्रिक पे। फॉर एग्जाम्पल इसकी स्लीव का इलास्टिक, इसका कॉलर, और इसको मैंने पेयर किया है लूज कोरियन स्टाइल पैंट्स के साथ जो कि आजकल काफी ट्रेंडिंग हो रही है। और आप लोगों को पता ही है कि मैंने ज़ारा की सेल में ये उठाई थी सिर्फ बारह सौ रुपए की। भाई इन पैंट्स का फैब्रिक बहुत शानदार है और एकदम ओल्ड मनी वाली वाइब देती है ये पैंट। अब आप कहोगे भाई ओल्ड मनी कर रहे हो तो नीचे लोफर्स क्यों नहीं पहने? भाई कॉलेज में लोफर्स थोड़ी ना पहन के जाओगे, इसलिए मैंने इस वीडियो में सारी आउटफिट्स में स्नीकर्स के साथ दिखाई है क्योंकि पूरा दिन पहने हैं भाई। तो ये वाले जो मैंने स्नीकर्स पहने हैं, मुझे पता है अब कमेंट्स में गालियां ना आ जाए, भाई थोड़े महंगे हैं, आठ हजार रुपए के हैं, क्योंकि ये एक इंडियन स्नीकर ब्रांड के हैं जिसका नाम है गली लैब्स। अब भाई इवन दो महंगे हैं, इनकी लेदर की क्वालिटी और इन जनरल इनकी पूरी बिल्ड क्वालिटी, स्टिचिंग वगैरह एक्सट्रीम प्रीमियम लेवल की है। बस मुझे इनके पीछे वाली ब्रांडिंग नहीं पसंद, बाकी इसका कलर, गम सोल वगैरह तो बहुत ही ज्यादा शानदार है। भाई नेक्स्ट outfit में हम बेसिक से एकदम दूर स्टेप करके बिल्कुल रिबेलियस तरीके से ड्रेस करेंगे। तो इसमें पैराशूट पैंट्स के साथ आप पहन सकते हो एक टैंक टॉप। बट अब मुझे पता है कि कमेंट्स क्या आएंगी इस outfit पे कि भाई हमारे कॉलेज में बिल्कुल भी टैंक टॉप अलाउड नहीं होएगा। मुझे पता है मेरे कॉलेज में भी नहीं था। तो ये रॉकस्टार टाइप स्टाइल रेप्लिकेट करने के लिए हम ले लेंगे एक पुरानी ब्लैक टी शर्ट। उस पर अगर थोड़ा सा विंटेज टाइप का पैटर्न है तो और भी बढ़िया। बट जैसा हमने पिछली डी आई वाई वीडियो में काटा था पूरी स्लीव्स के साथ साथ, वैसा नहीं काटेंगे इस बार, थोड़ा रफ तरीके से काटेंगे, स्लीव से थोड़ा सा डिस्टेंस बना के। और फिर ऐसे काटने के बाद दूसरी साइड इसको फोल्ड करके आर्म पे आर्म रख के दूसरी साइड भी सिमेट्रिकल तरीके से काट देंगे। तो अब outfit सिमिलर तरीके की है लेकिन कॉलेज के लिए अप्रोप्रिएट है। और इस outfit की बेस्ट बात यह है कि ऊपर थोड़ा सा स्लिम डाउन सिलुएट है और नीचे पैराशूट पैंट से उससे बहुत बड़ा कॉन्ट्रास्ट आता है सिर्फ सिलुएट में। सिलुएट मतलब उसकी शेप। और टी शर्ट के बारे में एक और चीज बोलूंगा, याद रखना कि कॉलेज में कभी भी टेरी वाली टी शर्ट्स मत पहनना जो मोटे वाले मटेरियल की होती है, क्योंकि उससे आप गर्मी से पागल हो जाओगे। तो इसी टाइप की पतले मटेरियल वाली पहनना और ऑनेस्टली हंड्रेड परसेंट कॉटन भी पहनना अब से छोड़ दो। और नीचे जो पैराशूट पैंट्स भी पहनी हुई है वो भी मैंने नायलॉन वाली नहीं पहनी हुई, बल्कि कॉटन वुवन वाली पहनी हुई है। वो इसलिए क्योंकि इसमें गर्मी कम लगती है और ये ऑनेस्टली ज्यादा कंफर्टेबल भी होती है अगर आपको पूरा दिन पहननी है तो। साथ ही पैराशूट पैंट्स के बल्क को मैच करने के लिए नीचे आपके स्नीकर्स भी चंकी वाले ही होने चाहिए। यहाँ पे मैंने हाई टॉप कॉन्वर्स पहने हुए हैं। अब इसकी जगह आप पतले वाले कॉन्वर्स मत पहन लेना, आपको जो भी पहनने हो इसके साथ ब्लैक एंड व्हाइट वाली कलर स्कीम में कोई चंकी स्नीकर्स ही पहनना। हमने बहुत सारे स्नीकर्स पर वीडियो बनाए हुए हैं, उसमें से आप कोई भी ले सकते हो। बट अगर आपके पास पैसे हैं इन्वेस्ट करने के लिए तो हंड्रेड परसेंट आपको यही वाला कॉन्वर्स का मॉडल लेना चाहिए। ये करीब सात हजार रुपए का है और बहुत ज्यादा वर्थ it है क्योंकि एक्सट्रीमली कंफर्टेबल और एक्सट्रीमली ड्यूरेबल है। साथ में आप एक नॉर्मल बैकपैक भी रख सकते हो, लेकिन यहाँ पे स्टाइलिंग पर्पस के लिए मैंने अपना राइनॉक्स का वाटरप्रूफ वाला बैग रखा हुआ है क्योंकि सिंगल स्ट्रैप वाला बैग इस outfit के साथ बहुत कूल लगेगा। आप चाहो तो एक डफल बैग भी रख सकते हो क्योंकि वैसे भी कॉलेज में ज्यादा बुक्स तो होती नहीं है। इसके साथ मैंने एक बेसिक डिजिटल वॉच पेयर करी हुई है जो कि मैंने कैसियो से ली थी करीब दो तीन हजार रुपए की। और याद रखना ऐसी outfit पे आप स्पोर्टी वॉच रखोगे तो बेटर है, और स्पेशली कॉलेज में भी टूटने वूटने का डर होता है तो कोई महंगी वॉच मत पहन लेना। नेक्स्ट फिट है हॉस्टल रूम के अंदर पहनने के लिए चड्डी बनियान पहन लो भाई। अरे नहीं नहीं, ये नहीं दिखाना था। नेक्स्ट outfit में रॉकस्टार से सीधा पूकी बन गए हैं क्योंकि इसमें हम जा रहे हैं सॉफ्ट बॉय एस्थेटिक के लिए। तो यार इस outfit में बेसिकली बहुत कूल कैजुअल काम वाइब्स रखनी है, एकदम पीसफुल वाली, कि भाई बिना एफर्ट मारे बस जा रहे हैं दोस्तों से मिलने या फिर एरेंड्स रन करने, जिसका मतलब है कि बेसिक इधर उधर के काम करने। अब जैसे रॉकस्टार वाली outfit मैं तब रिकमेंड करूंगा जब आपको बहुत ही कूल दिखना है, स्टैंड आउट करना है। ये वाली outfit मैं तब रिकमेंड करूंगा जब आपको पूरे दिन में काफी चलना भी है, आपको अच्छा भी दिखना है और आपको कंफर्टेबल भी रहना है। और आप देखोगे मैं पूरी वीडियो में कहीं पे भी ओवर एक्सेसराइजिंग आपको रिकमेंड नहीं कर रहा क्योंकि मुझे पता है कि पूरा दिन कॉलेज में अगर स्पेंड करना है तो ज्यादा एक्सेसरीज नहीं पहन सकते। तो इसलिए मैंने बस एक बेसिक कैसियो वॉच और एक नेक चेन पहनी हुई है। साथ में मैंने एक ओवरसाइज टी शर्ट पहनी हुई है, एकदम प्लेन, उसके ऊपर कोई ग्राफिक्स नहीं है, लेकिन कलर उसका ब्लैक व्हाइट टाइप नहीं, एक प्यारा सा कलर रखा हुआ है। साथ ही नीचे ब्लैक पैंट्स की लुक तो ऐसी आ रही है कि ये प्रॉपर पैंट्स होंगी, लेकिन ये एक्चुअल में एक सैंपल है जो मैंने अपने लिए बनवाया है, जो कि एक कंफर्टेबल कॉटन मटेरियल में है, तो उसकी फील तो पजामे वाली है, इवन दो दिखने में ये कोरियन पैंट्स लग रही है। आप इसके बदले कोई भी वाइड या लूज ब्लैक पैंट्स पहन सकते हो, लेकिन अगर आपको कंफर्ट चाहिए तो आपको कॉटन मटेरियल पे ही जाना चाहिए। अगर आप चाहते हो कि मैं लॉन्च कर दूं तो नीचे कमेंट्स में जरूर बताना। और साथ ही नीचे मेरे favourite black and white sneakers जो कि कॉन्वर्स के हैं, और मुझे पता है कि एक बार मैंने ये स्नीकर्स पहन लिया और इनमें इन्वेस्ट कर लिया और इनको सही रख लिया तो मैं दिन में आराम से आठ आठ घंटे पहन सकता हूं इनको। और साथ में सॉफ्ट बॉय एस्थेटिक कंप्लीट करने के लिए मैंने एक टोट बैग रखा हुआ है जो कि बिल्कुल मेरी टी शर्ट की तरह मुदला हुआ है क्योंकि मैं प्रेस करना भूल गया और उस टाइम पे लाइट नहीं आ रही थी और मेरे को शूट करना था। अब ये टोट बैग का लिंक नहीं है क्योंकि ये मैंने अपनी ऑस्ट्रिया ट्रिप पे लिया था। अगर आपने मेरा फाइंडिंग लव इन यूरोप वाला वीडियो देखा है तो आपको पता होगा। बट आप ऑब्वियसली कोई भी व्हाइट या ऑफ व्हाइट कलर का टोट बैग यूज कर सकते हो। साथ ही अगर आपका बैड हेयर डे चल रहा हो तो आप इस outfit में बहुत इजीली एक प्लेन कैप भी ऐड कर सकते हो न्यूट्रल कलर में, जैसे कि मैंने ये बेज वाली पहनी हुई है। नेक्स्ट एक स्मार्ट कैजुअल outfit जिसमें अगेन हमने एक पोलो पहनी हुई है, और क्योंकि एक्सट्रीम ओल्ड मनी करके कॉलेज में इतना बूढ़ा नहीं दिखना है तो यहाँ पे पोलो पे थोड़े से फन एलिमेंट्स हैं जो कि है स्ट्राइप्स। इसमें भी पैंट्स लूज वाली ही पहननी है क्योंकि कॉलेज में आपको फैशनेबल भी दिखना है। और ये वाली पैंट्स मैंने ज़ारा से ही ली थी, अनफॉर्चुनेटली सेल पे नहीं मिली मेरे को। अब ऊपर पोलो मैंने रेगुलर फिट में पहनी हुई है, एक्सट्रीम स्लिम फिट नहीं है क्योंकि थोड़ी सी रिलैक्स्ड वाइब रखनी है, but thankfully upper half of the body पे एकदम प्रॉपर फिट है। और क्योंकि इसकी वाइब बहुत चिल रखनी है इसलिए ऊपर अगर कैरमल कलर की पोलो है तो नीचे ऑफ वाइट कलर की पैंट्स ही पहनी है कि कलर पैलेट में कॉन्ट्रास्ट ना आए ज्यादा। और मुझे पता है आप लोग को कभी कभी चप्पल पहनने का मन करता है, तो वहां मैं रिकमेंड करूंगा आप जर्मन सैंडल्स पहन सकते हो। Old money inspired casual outfits में बहुत बढ़िया लगते हैं, बट ये भी काफी महंगे हैं, सात आठ हजार के आते हैं, तो इससे अच्छा आप डेढ़ दो हजार वाले इनके अमेजॉन के ड्यूप्स भी ले सकते हो। उनकी भी क्वालिटी बिल्कुल भी बुरी नहीं होती, वो भी आपको लंबा चल जाएंगे, ऑब्वियसली इनके जितना लंबा नहीं। ऊपर साथ में क्योंकि धूप बहुत है और कॉलेज में भी ऑब्वियसली धूप होगी, तो मैंने इसी कलर स्कीम से एक डार्कर कलर उठा के, जो कि डार्क ब्राउन है या चॉकलेट ब्राउन है, उसके शेड्स पहने हुए हैं। बाय the way, हम किसी एक लकी सब्सक्राइबर की लुक्स मैक्सिंग करेंगे जैसे इस वीडियो पे टेन थाउजेंड लाइक्स कंप्लीट होंगे। आपको पार्टिसिपेट करने के लिए नीचे सिर्फ कमेंट्स में बताना है कि आपके कॉलेज में जनरली लड़के किस टाइप का फैशन करके आते हैं। अगली outfit में बहुत समरी और चिल टाइप लेयरिंग करी है हमने, तो इसके लिए ऑब्वियसली स्टार्ट में एक टैंक टॉप पहना व्हाइट कलर का, अच्छी क्वालिटी का, और साथ में नीचे सेम ज़ारा वाली लूज लिनन पैंट्स। फिर उसके ऊपर लेयर करी एक रिजॉर्ट फिट टाइप की शर्ट। अब याद रखना, जो भी आप ऊपर लेयरिंग के लिए शर्ट पहनोगे कॉलेज में, उस पर बहुत क्रेजी डिजाइन नहीं होने चाहिए, क्योंकि वो क्लब नहीं है, कॉलेज है। लेकिन इस टाइप के सटल वर्टिकल स्ट्राइप्स टाइप के डिजाइन चल जाएंगे। अब आप ऊपर की शर्ट किसी भी मटेरियल में पहन सकते हो, बट वो बेसिक प्लेन कॉटन वाली मत पहनना, क्योंकि उससे स्टाइलिश नहीं लगते। और लेयरिंग में एक और चीज आपको याद रखनी है कि अंदर जो टैंक टॉप पहनोगे वो एक्सट्रीम पतला नहीं होना चाहिए, नहीं तो बनियान लगेगी, बल्कि थोड़ा सा मोटा फैब्रिक ही होना चाहिए ताकि आपकी बॉडी की शेप भी अच्छी आए और ऊपर से आप विंटर्स में भी उसको यूज कर पाओ। बस मेरी तरह भुलक्कड़ बन के घड़ी पहनना मत भूल जाना। अब साथ में क्योंकि ये स्ट्रीट outfit नहीं है, इसलिए नीचे मैंने स्नीकर्स एकदम चंकी वाले नहीं पहने हुए, बेसिक व्हाइट स्नीकर्स पहने हुए हैं जिसपे थोड़ा सा ऑफ वाइट एलिमेंट भी है जो कि पैंट्स के साथ मैच कर रहा है। एक और चीज मैं बताना भूल गया कि आपका टैंक टॉप में हमेशा रिब्स होने चाहिए, यानी कि ऐसे स्पीड ब्रेकर टाइप की लाइंस होनी चाहिए। अगर प्लेन होगा तो वो बाबू राव की बनियान लगेगी। भाई नेक्स्ट outfit में ऐसा टाइप का स्ट्रीट स्टाइल करेंगे जिससे साथ आप कभी गलत नहीं जा सकते। इसमें हमने एक ऑल ब्लैक बेस बनाया है जिसका पॉप आता है इसके रेड कलर से, और ऊपर मैंने पहनी है एक ओवरसाइज ग्राफिक टी शर्ट, जो कि आप अगर नहीं पहनना चाहते एक टी शर्ट, उससे ज्यादा कुछ कूल पहनना चाहते हो तो आप एक पॉलिएस्टर वाली जर्सी भी पहन सकते हो, जो कि इस टाइम पे ज्यादा ट्रेंडिंग है। लेकिन हाँ, कलर स्कीम मैंने तब भी उसमें ब्लैक एंड रेड ही रखी है, और उसी को नीचे मैच करवाने के लिए मैंने ब्लैक और रेड कलर के स्नीकर्स पहने हुए हैं, जिसमें मैं पुराना वाला ब्लैक हटा के और रेड ऐड कर रहा हूँ। और अब यही सेम outfit को मतलब मैंने ज्यादा कूल कर दिया है। अब भाई ये स्नीकर्स भी कॉमेट के हैं, जो कि एक इंडियन ब्रांड ही है, और इनके स्नीकर्स जनरली चार साढ़े चार हजार टाइप के आते हैं, जो कि मेरे को एकदम वर्थ it लगते हैं। साथ में ऊपर जो जर्सी पहनी हुई है वी नेक वाली, उसका मटेरियल याद रखना हमेशा पॉलिएस्टर ही हो, क्योंकि वो स्पोर्टी फील ही उसमें आएगी अगर आपको ब्लोक कोर साइड जाना है तो। मतलब ब्लोक कोर के लिए जनरली स्पोर्ट्स वाली पहनते हैं, बट मेरे को स्पोर्ट्स में ज्यादा इंटरेस्ट नहीं है और मेरे को नारुतो में ज्यादा इंटरेस्ट है, तो मैंने ये पहनी है। साथ में मैंने वही अपनी कैजुअल सिलिकॉन वाली कैसियो वॉच पहनी हुई है, और नीचे मैंने कार्गोज पहनी है उसमें दस पॉकेट्स हैं भाई। और ये कोई बेसिक ब्लैक कार्गोज नहीं है, ये वाइड फिट वाली डेनिम मटेरियल की कार्गोज हैं, और ये भी एक इंडियन ब्रांड की है, लीथल करके नाम है उसका। मैंने ऑनेस्टली इससे बेटर कार्गोज अपनी पूरी लाइफ में ना देखी है और ना पहनी है। I don't think उनकी वेबसाइट पे अवेलेबल है, अगर हुई तो मैं बाकी सारे प्रोडक्ट्स की तरह नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक जरूर डाल दूंगा। बट ट्रस्ट मी, अगर आपको मिल गई चार हजार के लिए एब्सोल्युटली वर्थ it है, आपको जीवन भर चलेगी ये।
नेक्स्ट outfit में एकदम से जज्बात बदल दिए, माहौल बदल दिया, क्योंकि स्ट्रीट स्टाइल से हम आ गए हैं रिलैक्स्ड कोरियन स्टाइल पे। लेकिन ऑनेस्टली कोरियन स्टाइल में ऊपर भी रिलैक्स्ड फिट की शर्ट या टी शर्ट होती है, लेकिन मैंने थोड़ी सी स्लिम फिट वाली इसलिए पहनी है क्योंकि मेरे को वो सिलुएट में कॉन्ट्रास्ट चाहिए। तो ऊपर मैंने एक बहुत शानदार वुवन मटेरियल की ऑलिव कलर की शर्ट पहनी हुई है। इसका मटेरियल बॉडी पे बहुत शानदार तरीके से फ्लो भी हो रहा है और बहुत प्यारी न्यूट्रल सटल लुक भी दे रहा है। अब ऑब्वियसली आप ऑलिव की जगह कोई भी और न्यूट्रल शेड ट्राई कर सकते हो इसमें ऊपर, लेकिन मेरे को आज एक पेड़ की तरह दिखना था तो इसलिए मैंने ग्रीन और ब्राउन पहना है। और नीचे वही ज़ारा की मेरे को जो बारह सौ रुपए में मिल गई थी सेल पे रिलैक्स्ड कोरियन पैंट्स, वही पहनी हुई है। और नीचे वही सस्ते वाले off white white sneakers. But इस outfit को प्रॉपर तरीके से कंप्लीट किया है मेरी वॉच ने। अब भाई ये कोई सस्ता ब्रांड है जो मेरे को अमेज़न पे मिल गया, लेकिन इसके एस्थेटिक्स इतने अच्छे हैं, मतलब ये ब्रांड इतनी सुंदर वॉचेस बना रहा है, जैसे कि आजकल ये रेक्टेंगल वाली ओल्ड मनी स्टाइल की वॉच बहुत ट्रेंडिंग हो रही है और ये मेरे को सिर्फ साढ़े तीन सौ रुपए में मिल गई। अब अब ऑनेस्टली मैंने रिसेंटली मंगवाई है तो मुझे नहीं पता कितने टाइम चलेगी ये, लेकिन आने वाले कुछ वीडियोस में दे दूंगा भाई इसका रिव्यू अच्छे से। एंड नेक्स्ट वाली outfit में मैंने ये ग्रे कलर की हाफ स्लीव शर्ट पहनी है, जो कि एक्चुअल में outfit का पार्ट नहीं है, इसको हटा दूंगा मैं क्योंकि हम हमारी कोरियन फिट में ऊपर ट्राई करेंगे एक स्ट्राइप्स वाली शर्ट जो कि आजकल काफी ट्रेंडिंग चल रही है। और ये मेरे को कुछ दिन पहले ही यूनिक्लो ने भेजी है, तो मैं सोचा स्टाइल करके दिखाई दूं। बस इसका टैग हटाना थोड़ा सा मुश्किल हो रहा है भाई। और हाँ, स्लीव जरूर ऊपर रोल कर लेना क्योंकि ये रिलैक्स्ड फिट नहीं है, ये रेगुलर फिट है, तो स्लीव्स नीचे रख के आप बिल्कुल कर्मचारी लगोगे। अब मुझे तो ये पिन स्ट्राइप वाला ट्रेंड बहुत पसंद है, इसलिए मेरे को ये शर्ट बेटर लग रही है इन वाली पैंट्स के ऊपर। और इस शर्ट का फैब्रिक अल्टीमेट लेवल का है एंड यूनिक्लो ऑब्वियसली फेमस है अपने फैब्रिक्स के लिए। मतलब भाई आप खुद सोचो, यूनिक्लो इकलौता ब्रांड है जिसको मैं मेरे ब्रांड से बेटर बोलता हूँ in terms of quality. And मेरे हिसाब से इस outfit में वो घड़ी और भी बेटर लग रही है, काफी ज्यादा क्लासिक लुक लग रही है, लेकिन तब भी रिलैक्स्ड और ट्रेंडी। साथ में मैंने नीचे स्नीकर्स अपने रिप्लेस कर लिए, गली लैब्स वाले पहन लिए। मुझे पता है थोड़े से महंगे हैं, लेकिन आप पिछले वाले भी पहन सकते हो, वो सिर्फ दो हज़ार के थे। भाई नेक्स्ट outfit उनके लिए जो शॉर्ट्स पहनने में काफी कंफर्टेबल है। अब मेरे हिसाब से आपको चीनो शॉर्ट्स वगैरह वाली आउटफिट्स नहीं पहननी चाहिए कॉलेज में, क्योंकि वो वाइब नहीं मैच करती। मेरे हिसाब से बास्केटबॉल शॉर्ट्स बहुत सेफ होती हैं कॉलेज में पहनने के लिए। तो जैसे मैंने यहाँ पे ग्रीन कलर की बास्केटबॉल शॉर्ट्स पहनी हुई है वेस्ट साइड की, साथ में ऊपर एक ओवरसाइज टी शर्ट पहनी हुई है एकदम प्लेन, क्योंकि मेरे को ज्यादा ग्राफिक्स से नहीं खेलना था, क्योंकि ऑलरेडी नीचे की शॉर्ट्स काफी प्रोमिनेंट कलर की हैं। साथ में बेसिक नेक चेन रखी है क्योंकि ऑनेस्टली लॉकेट वॉकेट का जमाना जा चुका है। और बेसिक कैजुअल घड़ी, वही कैसियो वाली दो तीन हजार वाली डिजिटल, और धूप से बचने के लिए सनग्लासेस वेफेरर्स। अब भाई शॉर्ट्स वाली outfit बनाने के लिए सबसे ज्यादा आपको ये ध्यान रखना है कि आपकी सॉक्स लंबी ही होनी चाहिए, स्पेशली अगर आपकी स्किनी लेग्स हैं तो। अब मेरी इवन दो नहीं है तब भी मैंने सॉक्स लंबी रखी है क्योंकि उससे बेटर ब्रेक्स बनते हैं आपके पैर पे। ब्रेक्स का मतलब है हॉरिजॉन्टल पार्ट्स। अब यहाँ पे सॉक्स मैंने ग्राफिक वाली रखी है जिसमें काफी प्रोमिनेंट ग्रीन कलर है ताकि शॉर्ट्स के ग्रीन कलर से भी मैच हो पाए। आप यहाँ पे एक बेसिक सॉक्स भी पहन सकते हो जो कि सिमिलर ग्रीन कलर की हो। और साथ में मैंने पहने हैं मेरे ग्रे कलर के क्रॉक्स, क्योंकि भाई कभी कभी बारिश भी तो हो सकती है। अब उस क्रॉक्स के ऊपर जो जिबिट्स लगे हुए हैं वो तो आपके टेस्ट के ऊपर है, आप उनके बिना भी रख सकते हो अगर आपको ये ज़्यादा लगता है तो। मुझे मजे आते हैं करने में तो मैंने लगाए हुए हैं। और इस outfit का सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट है कि साथ में मॉन्स्टर पीना, क्योंकि कैफीन चाहिए, क्योंकि काम करना है। एंड नेक्स्ट outfit हम लोग रख रहे हैं gym boys of the college के लिए, जिसमें ऊपर पहना हुआ है एक ब्लैक कलर का टैंक टॉप, जो कि ऑब्वियसली आपको स्किन टाइट नहीं रखना चाहिए अगर आपकी मेरी तरह तोंद है, क्योंकि मैं बल्किंग कर रहा हूँ वापस। साथ में नीचे ब्लैक कलर की ही शॉर्ट्स हैं टू इन वन वाली, जो कि अगेन पॉलिएस्टर मटेरियल की ही है और जिम के लिए बहुत बढ़िया रहती हैं। साथ में नीचे आप नोटिस करोगे सॉक्स बहुत ज्यादा इंटरेस्टिंग है, जो कि मेरा दोस्त आयुष है, उसका सॉक्स ब्रांड है सोबो सॉक्स, उसकी है। और साथ ही नीचे एडिडास के सुपरनोवाज पहने हुए हैं। अब मुझे पता है ये वाले शूज देख के फिर से कॉमेंट्स आएंगे कि बहुत महंगे हैं, बहुत महंगे हैं, बट मेरे हिसाब से रनिंग शूज के ऊपर आपको इन्वेस्ट करना ही चाहिए। लेकिन जनरली अगर मुझे ट्रेडमिल नहीं करना होता तो मैं जिम में भी जॉर्डन्स ही पहन के जाता हूँ, क्योंकि मेरे पास वो पड़े हैं, आपको खरीदने की जरूरत नहीं है वो, आप उनकी जगह कॉन्वर्स भी पहन सकते हो। कमेंट्स में अपनी फेवरेट जरूर बताना और हमारी बाकी के कॉलेज वीडियोस भी देखो। Look your best, feel your best and be your best.